मिली। बहुत करेंगा sun करें गवार कॉंप्लेक्स की तो देख रहे हैं की गवार गम का अक्टुबर बाइदा अठावन सो चोफ़न पर है अगवार सीर्ड का अक्टुबर बाइदा अठवन सो च ओड़ेक्शन के साथ और गवार गम का अक्टूबर वायदा 9,890 पर है 0.5% की करेक्शन देख रहे हैं कि दो दिन की गवार की तेजी के बाद आज हफते के आखरी कारवारी दिन शाम के कारवारी साथ में गवार की कीमतों में गवार कंप्लेक्स के अंदर एक गिरावर वारा रुजान देखने को मिल रहा है आपको बता दें कि मोतिराल आस्वार के वाइस प्रेसिडेंड अमित सजेजा के मुताविक जब तक गवार गम की कीमते 10,200, 10,300 के उपर क्लोजिंग देने में कावियाब नहीं होती है तब तक गवार की जो कीमते हैं उनके अंदर एक नर्वी वाला रुजान ऐसी उठापटक वाला देखने को मिलता रहेगा कभी उपरी सर्कीट लग गए कभी लोवर सर्कीट लग गए निचले स्थर देखने को मिले तो कभी एक स्थिर्टा देखने को मिली तब तक गवार की कीमतें ऐसे ही बनती रहेंगी आपको बता दें कि राजस्थान के अंदर अब जो मौसम की जो गतिवीदियां तेज हुई है तो राजस्थान में गवार का जो रगवा है लगवग पिछले साल के मुकावले बराबरी होता हाला कि कुछ कम है लेकिन अब जो रगवा थोड़ा बड़ा है उसकी वजासे गवार में राजस्थान में गवार की उत्पादर में एक थोड़ी बहुत हलकी बड़त हो सकती है और दूसरा मौसम जब से रियक्टिव वा है गराजस्थान के सासत अन्य छेतरों में भी गवार की जो गवाई है उसके अंदर कुछ बड़ोतरी देखने को मिल सकती है दूसरा इंडेस्ट्रिल डिमांड ठीक ठाक है गवार की जो कीमते एक दम से नीचे नहीं जाएंगी जब तक वायदा बजार की बात कर रहा हूँ भी मैं ये वायदा बजार में जब तक गवार गम की कीमते 10,200, 10,300 के उपर क्लोजिंग नहीं देती है तब तक गवार की कीमतों में ऐसी उठा पटक का महौल जारी रहेगा और जब 10,200, 10,300 के टक क्लोजिंग देने में सक्षम हो जाता है गौर गम का वायदा बजार तो मोतिलाल असवाल के वाइस स्पेसिनल अमित सजर की मताबी गौर की कीमतों में एक बाद फिर से तेजी देखने को मिलेगी तब तब गौर शीड की कीमतों में भी ऐसे ही उठापटका महौल देखने को मिलता रहेगा जहां पैए एक बार 22,300, 3300 के पर सस्टेंडरीटी देखने को मिल जाती है गौर शीड की कीमतों में तो गौर शीड की कीमते उपर में 800 तक जाती भी नजर आ सकती है तो ये तो बात देए थे हमने वार कॉंप्लेक्स ही